नमस्कार, आप देख रहे हो Golden Bizz. अगर आप भी एक ज्वेलर्स यानी कि सोनार है तो ये खबर आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। उसी के साथ में अगर आप एक ग्राहक है यानी कि सोने और चांदी की खरीदी करते हो तो ये खबर जान लेना जरूरी है आपके लिए। जी हाँ, सोने और चांदी को लेकर केंद्र की मोदी सरकार ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है। आपको बता दें कि बिना हॉलमार्क के सोने के गहने बेचने पर चुकाना होगा पांच गुना तक जुर्माना। जी हाँ दोस्तों, केंद्र के मंत्री यानी कि रामविलास पासवान जी ने कहा है कि पंद्रह जनवरी से देश भर में सोने के गहनों पर बीआईएस हॉलमार्किंग होना अनिवार्य हो जाएगा और इसके लिए 15 जनवरी 2020 को अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। उन्होंने यह भी बताया कि बीआईएस हॉलमार्किंग अनिवार्य होने के बाद अगर कोई सराफा कारोबारी नियमों का उल्लंघन करता है तो एक साल की सजा हो सकती है और इसके अलावा जुर्माने के तौर पर सोने की कीमत का पांच गुना तक चुकाना प्रावधान किया है। यानी कि कोई भी ज्वेलर्स बिना हॉलमार्किंग वाला सोना बेचता है तो उसे सजा होगी और इसी के साथ में सोने की कीमत का पांच गुना तक चुकाना पड़ सकता है। भाई मंत्री जी ने कहा है कि ज्वेलर्स को इसके लिए एक साल का वक्त दिया जाएगा और सरकार द्वारा ये कदम इसीलिए उठाया जा रहा है ताकि ग्राहकों को शुद्ध सोना मिल सके। वह सरकार द्वारा इस नियम के लागू किए जाने के बाद देश में कहीं भी बिना बीआईएस हॉलमार्किंग के सोने की ज्वेलरी नहीं बेची जा सकेगी। सूत्रों का कहना है कि बीआईएस ने तीन श्रेणियों में यानी कि 14 कैरेट, 18 कैरेट और 22 कैरेट के लिए हॉलमार्किंग के मानक तय किए हैं और अभी हॉलमार्किंग स्वैच्छिक है। वही हॉलमार्किंग सोने की शुद्धता का मानक है। यानी कि दोस्तों 15 जनवरी 2020 के एक साल के बाद तुरंत ही हॉलमार्किंग को अनिवार्य किया जाएगा। वही दोस्तों बीआईएस का हॉलमार्क सोने के साथ ही चांदी की शुद्धता को प्रमाणित करने का माध्यम है। बीआईएस का यह चिन्ह प्रमाणित करता है कि गहना भारतीय मानक ब्यूरो के स्टैंडर्ड पर खरा उतरता है। इसीलिए सोने के खरीदने से पहले सुनिश्चित करें कि आभूषणों में बीआईएस हॉलमार्किंग है, यही सोने के गहने पर हॉलमार्क है। इसका मतलब यह है कि उसकी शुद्धता प्रमाणित है। वही दोस्तों सोने पर हॉलमार्किंग अनिवार्य होने के बाद ग्राहकों को काफी फायदा होगा, क्योंकि ग्राहक जब भी सोने की खरीदारी करते हैं तो उनको सबसे पहला डर यही लगता है कि सोने की शुद्धता कहीं कम ना हो, यानी कि उनके साथ कोई भी धोखाधड़ी ना हो। और ऐसे में हॉलमार्किंग अनिवार्य होने के बाद सोने पर धोखाधड़ी नहीं होगी।